Hello friends, welcome to my channel Garden Flora. दोस्तों, सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और सर्दियों में बहुत सारे तरीके के फूल उपलब्ध होते हैं, बहुत सारे पौधे उपलब्ध होते हैं जिसमें अलग-अलग तरीके के बहुत खूबसूरत से फूल खिलते हैं। लेकिन ज़्यादातर पौधों की यही बात होती है कि उनको अच्छी सनलाइट की ज़रूरत होती है सर्दियों के दिनों में खासकर, जिससे उसमें अच्छी सी फ्लावरिंग हो। लेकिन दोस्तों, आप सब लोगों को ये पता होना चाहिए कि कुछ ऐसे भी पौधे होते हैं जो कि बहुत कम लाइट अगर उनको मिलती है, दिन में एक दो घंटे की ही सुबह की धूप मिल जाती है, तब भी बहुत बढ़िया से फ्लावरिंग करते हैं। और वो पौधा दोस्तों है ये इम्पेशन का। ये देखो दोस्तों, कितना ही खूबसूरत से इसमें फूल हैं, खूबसूरत सी पत्तियां हैं। इसे आप जो है हल्की सी लाइट जहाँ पर आ रही हो, जैसे आपने बालकनी में लगाया, बहुत कम धूप आती है कई लोगों के यहाँ, उसमें बहुत अच्छे से गुच्छों में फूल खिलते हैं, बहुत ग्रो कर जाता है। ठंडक के लिए बहुत बढ़िया सा फ्लावरिंग प्लांट होता है दोस्तों। ये दोस्तों इस तरीके से इसमें कई कलर के जो है आपकी वैरायटी मिल जाएंगी। इसकी पत्तियां, फॉलिएज ही काफ़ी सुंदर आपको देखने में मिल जाता है दोस्तों। तो इस तरीके से इसकी हम देखेंगे दो वैरायटी आती हैं। एक तो ऐसी आती है जिसमें ग्रीन कलर की लीफ दिखती है, उसको इम्पेशन वेलेरिनिया कहते हैं। और दूसरे हम देखते हैं जिसमें ये पर्पल कलर की लीव्स हैं, इसे इम्पेशन हॉकेरी बोलते हैं। तो ये आपका इम्पेशन हॉकरी वाला पौधा है जिसमें पर्पल कलर की, रेडिश कलर की लीव्स आपको देखने को दोस्तों मिल रही हैं। अब बात करते हैं दोस्तों हम इस पौधे की कैसे केयर करें और किस तरीके से इसमें जो है हम repotting करें जिसकी वजह से आगे चलकर इसमें भर भर के गुच्छों में फूल आएँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाता है दोस्तों। इसमें आप देखेंगे डेंस ग्रोथ होती है। ये साइड से ब्रांचेस इस तरीके से अब निकलने ही लगी हैं। ये प्लांट मैं लाया था कुछ दिनों पहले नर्सरी से। और <clears throat> वैसे देखा जाए अगर हम इसको ध्यान से केयर करके रखते हैं तो गर्मियों में भी आगे ये सर्वाइव कर जाता है और अगले सीज़न में भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी ब्रांचेस की कटिंग लगाकर हम इसको प्रोपोगेट करा सकते हैं। ठंडक भर तो फूल देता ही देता है और अगर आप जो है इसको संभाल के रखें तो गर्मियों में भी शेडी प्लेस पर रखने के बाद जो है अगले सीज़न के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं फ्लावरिंग के लिए दोस्तों। होता क्या है कि सामान्यतः जो है इसको फ्लावरिंग होने के बाद हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं और गर्मियों में धीरे धीरे से तेज़ धूप में इसकी पत्तियां जो हैं गिर जाती हैं, ये सूखने लग जाता है, इस पर फंगल अटैक आ जाता है, खासकर एक डाउनी माइल्ड्यू करके एक रोग होता है वो अटैक करता है। तो इसमें हमें खास केयर करने की ज़रूरत होती है गर्मियों में। वैसे देखा जाए इस समय हम किस तरीके से इसकी repotting करें, किस तरीके से सॉइल मिक्स तैयार करें, इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों होता क्या है कि ये पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करेगा। आप देखेंगे डेढ़ से दो फीट तक आराम से ग्रो कर जाता है, तीन फीट तक ऊंचाई तक, और साथ में साइड बाय साइड इसकी ब्रांचेस बहुत ग्रो करती हैं। तो हमें लगभग आप मान के चलिए कि दस इंच या बारह इंच का पॉट साइज़ सेलेक्ट करना होगा।
साथ में जब हम न्यूट्रिएंट मीडियम इसे देंगे, सॉइल मिक्स तैयार करेंगे तो वेल ड्रेन्ड सॉइल होनी चाहिए। और उसके साथ हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि ऐसी मिक्सचर हमें तैयार करनी होगी जिसमें जो है नमी हमेशा बरकरार रहे। दोस्तों, अगर इसमें ज़रा भी नमी कमी आती है, जैसे मान लो कि मैं इसे पौधा लाया था और पिछले दो दिन पहले हमने जो है उसमें पानी नहीं दिया, दो दिन तक सिर्फ पानी नहीं दिया था और इतने में क्या हुआ कि ये जो लाल मिट्टी है ये सूखने लग गई और शायद आप देख रहे होंगे कि ये कुछ पत्तियाँ झुलस सी गई। ये देखो दोस्तों, आपको लगेगा अगर हम बिल्कुल भी एक दो दिन पानी नहीं देते हैं तो इस तरीके से पत्तियाँ झुलस सी जाती हैं, सूखने से लग जाती हैं। आपको लगेगा कि पौधा सूख गया, ये सारी पत्तियाँ जो हैं नीचे की तरफ गिर जाएंगी, आपको लगेगा पौधा सूख चुका है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप उसमें अच्छे से वाटरिंग करेंगे तो फिर से वो ठीक हो जाएगा। तो हमें ध्यान देना होता है कि इसमें हम किस तरीके से दोस्तों वाटरिंग करें। वाटरिंग हमें हर दिन जो है इसमें पानी देना होता है। हमेशा गमले में जो मिट्टी है उसमें नमी बरकरार रहनी चाहिए, जब ही जाकर जो है इसकी अच्छी ग्रोथ दोस्तों देखने को मिलती है। तो ये बड़ी बात है। दूसरी बात क्या है कि अगर हम इसको लगाने के बाद रख रहे हैं इस जगह पर, तो हमें ऐसी जगह सेलेक्ट करनी होगी जिसमें कि बहुत तेज़ डायरेक्ट सनलाइट नहीं आ रही हो, खासकर जो दोपहर की धूप है उससे इसको बचाना चाहिए, नहीं तो जो है इसकी पत्तियां फिर वही बात है मुरझाने लग जाती हैं। अगर बहुत अच्छी नमी है तब तो थोड़ी बहुत धूप सहन कर सकता है, नहीं तो आप कोशिश करें ऐसी जगह हो आपके घर में, बालकनी हो या बरामदे में, या फिर आप देखते हैं कि आपके यहाँ हॉल है जहाँ पर खिड़की से हल्की सी विंडो से धूप आती है सुबह की, वहाँ पर ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करता रहता है। एक तरीके से मान के चलो हल्का सा इंडोर वाला ही जगह है, लेकिन सुबह सुबह की धूप अच्छी मिल जाती है, वहाँ पर दोस्तों इसकी बढ़िया से ग्रोथ होती है। तो दोस्तों ये लाल मिट्टी में लगा हुआ पौधा है, इसको हम सबसे पहले इससे निकालेंगे और साथ में हम बताते हैं कि किस तरीके से हम सॉइल मीडिया दोस्तों तैयार कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स हम देखेंगे यहाँ पर सॉइल मीडिया तैयार करने के लिए हम जो यहाँ पर सेलेक्ट कर रहे हैं इस तरीके से आप देखें यहाँ पे, ये दोस्तों हमारे पास है धान की भूसी और इसके साथ हम सॉइल मीडियम में 20 परसेंट तक धान की भूसी और 20 परसेंट तक हम ले रहे हैं कोकोपीट। और साथ ही हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, 30 परसेंट तक हम गार्डन की सॉइल ले लें, 30 परसेंट तक हम गोबर की खाद ले रहे हैं। आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप जो है इसकी जगह पर केचुआ खाद, जिसे हम वर्मी कंपोस्ट बोलते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ हम यहाँ पर थोड़ा सा फर्टिलाइज़र भी इस्तेमाल करेंगे। जैसे ये आपके सामने डीएपी है, एक गमले के हिसाब से हम बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन बहुत आधा चम्मच हम बोलें या पंद्रह से बीस ग्रेन्यूल, इससे ज़्यादा नहीं, हम डीएपी मिलाएंगे। थोड़ा सा हम चूना मिला लेंगे आधा चम्मच इसमें। और ये हमारे पास माइक्रोजाइम है, अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, हम आधा चम्मच माइक्रोजाइम मिलाएंगे जिसमें बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट दोस्तों होते हैं। अब दोस्तों ये जो गमले में लगा पौधा है इसमें हम इसको जो है गमले से निकाल लेंगे। तो गमले से निकालने का जो सबसे बढ़िया तरीका है वो यही है कि हम जो है इसको ऊपर से इस तरीके से पकड़ लेते हैं इस तरीके से, और इसको धीरे से हम इसको ऊपर से इस तरीके से करते हैं। जब हम इसको ऊपर करेंगे और धीरे धीरे से इसको रोकेंगे तो ये आपका धीरे से ही आप देखेंगे ये इस तरीके से निकल आएगा। तो गमला क्योंकि बहुत छोटा था, ये पाँच इंच का ही छोटा सा गमला है, इसमें जो है बहुत बढ़िया से ग्रोथ नहीं हो रही थी। पूरा का पूरा आप देखेंगे रूट बॉल आपको दिख रहा है, इस तरीके से रूट्स ही रूट्स आपको नज़र आ रही हैं, लाल मिट्टी में लगी है। अगर आप जो है यहाँ पर देखें पूरा रूट्स निकल आई हैं। अब दोस्तों repotting के समय कई लोग लाल मिट्टी हटाते हैं, लेकिन मैं बताऊंगा कि अगर आप जो है बिगनर हैं तो आप इस मिट्टी को ना हटाएं, एज it is भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, नमी बरकरार रहनी चाहिए बस दोस्तों। हाँ, लाल मिट्टी की यही बात होती है कि इसको सूखा ना होने दें, अगर ज़रा भी ये सूख जाती है तो ऐसे में पौधा मरने लग जाएगा। हम नमी बरकरार रखेंगे तो ये बहुत ही फर्टाइल सॉइल भी होती है दोस्तों। तो इस तरीके से हमने इसको निकाल लिया है। अब दोस्तों क्या करेंगे, हमने जो पॉट लिया है दोस्तों, ये हमने पॉट साइज़ लिया है, इसमें नीचे कंकड़ डालेंगे और इसमें हम लगभग 50 से 60 परसेंट तक पहले इन जो अभी आपको बताया गया है मिट्टी है उसका मिक्सचर भरेंगे। तो मिक्सचर में हमने आपको बताया दोस्तों क्या रखना होगा कि 30-30 परसेंट हमने गार्डन सॉइल और इसके साथ में दोस्तों खाद ले ली है, और 20-20 परसेंट हमने जो है धान की भूसी ले ली है और कोकोपीट ले लिया है। कोकोपीट और धान की भूसी जो हैं दोनों ही वाटर को होल्ड करके रखती हैं, नमी बरकरार रहेगी और साथ में क्या है सॉइल मीडियम भी थोड़ा सा हल्का रहेगा, हवा भी प्रॉपर जाती रहेगी धान की भूसी की वजह से। धान की भूसी धीरे धीरे से डिकम्पोज भी होती है और न्यूट्रिएंट भी प्रोवाइड करती रहती है। तो अगर आपके पास उपलब्ध है तो आप धान की भूसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत बढ़िया रहता है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से हमने गमले के जो बेस में बना हुआ पोर था उसके ऊपर इस तरीके का कोई कंकड़ रख लेना होता है। रखने के बाद जो है हम इसमें मिक्सचर को लगभग जो है सिक्सटी परसेंट तक फिलअप करेंगे दोस्तों। अब दोस्तों हमने इसमें सिक्सटी परसेंट तक भर लिया है। उसके बाद हम गमले में पौधे को बिल्कुल सेंटर में कोशिश करेंगे रखेंगे तो सुंदर लगता है, और अगर इधर उधर एक साइड में हो जाता है तो सुंदर नहीं लगता है दोस्तों। तो हम एकदम सेंटर में रख दिया है हमने, आप भी इसका ध्यान रखें। अगर एक ही साइड में रहता है तो एक साइड की रूट ज़्यादा ग्रो कर पाती है और दूसरी साइड की रूट की ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं होती है दोस्तों। तो इस तरीके से हमने क्या किया दोस्तों, इसको फिल कर लेंगे। देखो दोस्तों, हम बहुत ऊपर जगह ज़्यादा नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ऊपर से पानी डालने पर यह भी थोड़ा बैठ जाएगा दोस्तों, आधा आधा इंच बैठ जाएगा। हमें हर दिन इसमें हल्की सी वाटरिंग करनी होती है, छोड़ना नहीं होता है इसको, नहीं तो पौधा मुरझा जाता है। दोस्तों, अगर आपके पास इसमें उपलब्ध हो तो कोई फंगीसाइड को ज़रूर मिलाएं। हमने मिलाया था आ, थोड़ा सा साफ नाम से जैसे फंगीसाइड आता है या कोई भी फंगीसाइड आपके पास अवेलेबल है तो उसको भी सॉइल मीडियम में ज़रूर मिलाएं, जिसकी वजह से जो है इस पर फंगल अटैक नहीं होने पाएगा। तो ये दोस्तों इस तरीके से हमने इसकी पॉटिंग कंप्लीट कर ली है। अब दोस्तों एक बार पौधा लगाने के बाद हम इसमें फुल वाटरिंग करते हैं। इस तरीके से हम इसमें फुल वाटरिंग कर देते हैं और ऊपर से भी पानी डाल देंगे जब तक कि नीचे के ड्रेनेज होल से वाटरिंग थोड़ा थोड़ा सा वाटर ड्रिप ना करने लग जाए तब तक हम इसकी फुल वाटरिंग करेंगे। और इसके बाद जो है हम इसे उसी जगह पर रख देंगे, शेडी प्लेस पर, जहाँ पर हल्की सी सुबह या शाम की हल्की सी एक घंटे की लगभग धूप मिल जाए इसको, तो बढ़िया सा सर्वाइव करता है दोस्तों। अब बात है पॉटिंग तो कंप्लीट हो गई, repotting हो गई है, आगे की हम इसकी केयर कैसे करें। तो दोस्तों आगे की केयर के लिए हम इसमें लगभग 20-25 दिन पर लिक्विड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते रहें। जैसे मस्टर्ड केक जो होता है, सरसों की खली, हमने कई बार अपने वीडियोज़ में बताया है, उसको जो है आप जो है लगभग एक मुट्ठी मस्टर्ड केक लेने के बाद उसको पानी में भिगो के रख दें। लगभग दो दिन, कम से कम दो दिन जो है उसको भीगने दें और उसके बाद जो है उसका जो लिक्विड तैयार होता है उसमें लगभग एक लीटर पानी और ऐड कर लें। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा सा हम उसको जो है एक गमले में देते रहें। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं देना है, बहुत ज़्यादा हमें इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी नहीं देना है, क्योंकि बड़ा सॉफ्ट सा प्लांट होता है। अगर हम बहुत ज़्यादा इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देंगे तो ये सूख भी सकता है। तो दोस्तों ये सारी जो है केयर टिप्स थी इस पौधे के बारे में, impatiens flower के बारे में। बहुत खूबसूरत सा पौधा होता है, बहुत खूबसूरत से फूल खिलते हैं। अगर आपके घर में ये पौधा नहीं है तो आप जो है इसको लाकर लगा सकते हैं। इसको कटिंग से भी बहुत आसानी से ग्रो कराया जा सकता है। अगर आपके आसपास में कहीं पर लगा है तो आप कटिंग से भी बहुत आसानी से ग्रो करा सकते हैं और चाहे तो आप इसे सीड से भी ग्रो करा सकते हैं। लेकिन अब क्योंकि सीज़न लगभग जाने सा है, जाने वाला है, तो आप नर्सरी से ही इसे परचेस कर लें जिसमें कि इसमें फ्लावरिंग हो रही हो, नहीं तो फिर लेट हो जाएगा सीड से ग्रो कराने में। तो दोस्तों कैसी लगी जानकारी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।